गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज मैं इस वीडियो में आपको सिंधु घाटी सभ्यता की नगर योजना प्रणाली के बारे में बताऊंगी। तो देखिए स्टूडेंट्स, सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, सिंधु घाटी सभ्यता का इतिहास, सिंधु घाटी सभ्यता का काल सब हमने पहले वाले वीडियोज़ में पढ़ लिया है। तो आप सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में डिटेल से अन्य जानकारी प्राप्त करने के लिए पहले वाले वीडियोज़ को देखिएगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता है, यह है आद्य ऐतिहासिक काल का समय है। और आद्य ऐतिहासिक काल है वह कौन सा काल था जिसमें पुरातात्विक और लिखित दोनों साक्ष्य मिले, लेकिन लिखित साक्ष्य पढ़े नहीं गए, ठीक है ना। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता अर्थात हड़प्पा सभ्यता, ये जो सभ्यता ये आद्य ऐतिहासिक काल का ही एक पार्ट है। तो हम इस वीडियो में सिंधु घाटी सभ्यता के नगर निर्माण योजना के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं नगर निर्माण। तो देखिएगा, सिंधु घाटी सभ्यता की जो नगर योजना है यह सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी विशेषता थी। जालनुमा सड़कें और गलियां, सुनियोजित जल निकास प्रणाली एवं पक्की ईंटों का प्रयोग आदि विशेषताएं सिंधु घाटी सभ्यता में देखने को मिलती हैं। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। क्यों? क्योंकि इस सभ्यता का सर्वप्रथम अवशेष है वह हड़प्पा सभ्यता से ही प्राप्त हुआ है, ठीक है। तो देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता में जो उत्खनन प्राप्त हुए हैं उनको यदि हम अच्छे से देखें, उन पे अच्छे से हम दृष्टि डालें तो ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ के निवासी महान निर्माणकर्ता थे। उन्होंने नगर योजन योजन करके नगरों में सार्वजनिक तथा निजी भवन, रक्षा प्राचीर, सार्वजनिक जलाशय, सुनियोजित मार्ग व्यवस्था तथा सुंदर नालियों का प्रावधान किया था। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर हैं वो कौन-कौन से हैं। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हूदड़ो, लोथल, कालीबंगा। और सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर हैं उनके बारे में हमने पहले पढ़ा है, वहाँ पे देखिएगा आप नगरों के बारे में। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं नगर नियोजन। तो हड़प्पा सभ्यता या फिर जो सिंधु घाटी सभ्यता उसका नगर नियोजन कैसा था उसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो वास्तव में सिंधु घाटी सभ्यता अपनी विशिष्ट एवं उन्नत नगर योजना के लिए विश्व प्रसिद्ध है, क्योंकि इतनी उच्च कोटि की वस्ती विन्यास समकालीन मेसोपोटामिया आदि जैसे अन्य किसी सभ्यता में नहीं मिलता।
सिंधु अथवा हड़प्पा सभ्यता के नगर का अभिविन्यास शतरंज पट अर्थात ग्रिड प्लानिंग की तरह होता था, जिसमें मोहनजोदड़ो की उत्तर दक्षिणी हवाओं का लाभ उठाते हुए सड़कें करीब करीब उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम की ओर जाती थी। इस प्रकार चार सड़कों से घिरे आयतों में आवासीय भवन तथा अन्य प्रकार के निर्माण किए गए हैं। अब देखिएगा, नगर योजना एवं वास्तुकला के अध्ययन हेतु हड़प्पा सभ्यता के इन नगरों का उल्लेख किया गया है, जो कौन कौन से हैं? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो, लोथल और कालीबंगा। हड़प्पा के उत्खननों से प्राप्त से पता चलता है कि यह नगर तीन मील के घेरे में बसा हुआ था। वहाँ जो भग्नावशेष प्राप्त हुए हैं उनमें स्थापत्य की दृष्टि से दुर्ग एवं रक्षा प्राचीर के अलावा निवासों, निवास गृहों, चबूतरों तथा अन्नागार का विशेष महत्व है। वास्तव में सिंधु घाटी सभ्यता का हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, सुतका गेंडोर एवं सुरकोटडा आदि की नगर निर्माण योजना में मुख्य रूप से समानता मिलती है। इनमें से अधिकांश पुरास्थलों पर पूर्व दिशा तथा पश्चिम दिशा में स्थित दो टीले हैं। और देखिएगा, मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ जो दो टीले हैं इनके बारे में बताती हूँ। नगर है सिंधु घाटी सभ्यता में जो भी नगर है, जैसे हड़प्पा है, तो इसमें दो क्या है, दो टीले हैं, दो टीलों में विभाजित किया गया है। तो नगर को दो भागों में विभाजित किया गया है और इनमें से एक भाग छोटा है और एक बड़ा है। लेकिन जो छोटा भाग है वह ऊंचाई पर बना हुआ था और जो नगर का दूसरा भाग था वह बहुत बड़ा भाग था, परंतु जो बड़ा भाग है वह नीचे बनाया गया था, ठीक है ना। छोटे वाला भाग ऊपर और नीचे वाला भाग, सॉरी, दूसरा जो भाग है छोटे वाला भाग वो सॉरी बड़े वाला भाग, जो छोटे वाला भाग है वह ऊपर बनाया गया था, ऊंचाई पर बनाया गया था, और जो बड़े वाला भाग है वह नीचे बनाया गया था। ऊंचे भाग को दुर्ग और नीचे भाग को निचला शहर का नाम दिया गया है। तो जो छोटा भाग है उसको दुर्ग जो ऊंचाई पे बना हुआ है, और जो बड़ा भाग है जो नीचे है उसको शहर का नाम दिया गया है। तो दुर्ग है ये कच्ची ईंटों के चबूतरे पर बनाया जाता था, अतः ये ऊंचा होता था। दुर्ग को दीवार से घेरा गया था, ठीक है ना, प्राचीर बनी हुई थी चारों ओर दुर्ग के। इसका अर्थ था कि जो निचला शहर है उससे दुर्ग को अलग किया गया है। दुर्ग में जैसे कि खाद्य भंडार गृह, महत्वपूर्ण जो कार्यशालाएं हैं, धार्मिक इमारतें हैं और जन इमारतें थी।
और जो निचला भाग है, जो विस्तृत भाग है शहर, जिसको शहर कहा गया है, उसमें लोग रहा करते थे, ठीक है। तो जो ऊपर वाला भाग है, जो छोटा भाग है, वह एक तरह से इम्पोर्टेंट भाग होता था। इसमें जैसे कि कोई भी खाद्य सामग्री या फिर कोई भी महत्वपूर्ण जो कार्यशालाएं होती थी, धार्मिक इमारतें होती थी, ये होती थी। और जो निचला भाग है, जो विस्तृत भाग है, जिसको शहर कहा गया है, उसमें लोग बाग रहते थे। तो देखिएगा, कालीबंगा ही एक ऐसा स्थल है जहाँ का नगर क्षेत्र भी रक्षा प्राचीर से घिरा है, परंतु लोथल तथा सुरकोटड़ा के दुर्ग तथा नगर क्षेत्र दोनों एक ही रक्षा प्राचीर से सुरक्षित थे। ऐसा प्रतीत होता है कि दुर्ग के अंदर महत्वपूर्ण प्रशासनिक तथा धार्मिक भवन एवं अन्नागार स्थित थे, ठीक है। अब देखिएगा दुर्ग, तो हड़प्पा नगर की रक्षा हेतु पश्चिम में एक दुर्ग का निर्माण किया गया था जो आकार में समकोण चतुर्भुज के समान था। इसकी ऊंचाई लगभग 40 फुट है। जिस टीले पर इस दुर्ग के अवशेष प्राप्त होते हैं उसे विद्वानों ने ए बी टीला कहा है। तो कई बार क्वेश्चन पूछ, पूछा गया है ये कि ए बी टीला कहाँ स्थित है, वो है हड़प्पा नगर। हड़प्पा नगर में ए बी टीला स्थित है। अब देखिएगा मोहनजोदड़ो का दुर्ग, हड़प्पा की भांति यहाँ का दुर्ग भी एक टीले पर बना हुआ है। हड़प्पा की भांति मोहनजोदड़ो का जो दुर्ग है वह भी एक टीले पर बना हुआ था, जो दक्षिण की ओर 20 फुट तथा उत्तर की ओर 40 फुट ऊंचा था। सिंधु नदी की बाढ़ के पानी ने इसके बीच के कुछ भागों को काटकर इसे दो भागों में विभक्त कर दिया था। 1950 ईस्वी के उत्खननों के बाद यह मत प्रतिपादित किया गया है कि इस दुर्ग की रचना हड़प्पा सभ्यता के मध्यकाल में हुई। इस दुर्ग, दुर्ग को कोटला भी कहा जाता था। तो इस दुर्ग के नीचे पक्की ईंटों की पक्की नाली का निर्माण किया गया था, जिससे वे बाढ़ के पानी को बाहर निकाल सके। फिर आता है लोथल का प्राचीर। तो लोथल का उत्खनन कार्य केंद्रीय पुरातत्व विभाग द्वारा किया गया। परिणाम स्वरूप यहाँ छह विभिन्न कालों की सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। लोथल के निवासियों ने बाढ़ से सुरक्षा के लिए पहले कच्ची ईंटों का एक विशाल चबूतरा निर्मित किया। इस चबूतरे को पुनः और अधिक ऊंचा करके इस चबूतरे पर एक मिट्टी के बने सुरक्षा प्राचीर का निर्माण किया गया, जो 35 फुट चौड़ा तथा 8 फुट ऊंचा है। लोथल के लगभग सभी भवनों में पक्की ईंटों के फर्श वाले एक या दो चबूतरे मिले हैं, जो प्राय स्नान के लिए प्रयोग होते थे।
अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता उसके भवन निर्माण और तकनीकें कैसी थी। तो भवन निर्माण कला सिंधु घाटी सभ्यता के नगर नियोजन का सबसे महत्वपूर्ण पक्ष था। इन नगरों के स्थापत्य में पक्की सुंदर ईंटों का प्रयोग उनके विकास के लंबे इतिहास का प्रमाण है। हड़प्पा में मोहनजोदड़ो के भांति विशाल भवनों के अवशेष प्राप्त नहीं हुए तथा दुर्ग के ऊपर जो अवशेष मिले हैं उनसे प्राचीन स्थापत्य पर कोई उल्लेखनीय प्रकाश नहीं पड़ता। लोथल, रंगपुर एवं कालीबंगा में भवनों के निर्माण में कच्ची ईंटों का भी प्रयोग किया गया है। कालीबंगा में पक्की ईंटों का प्रयोग केवल नालियों, कुओं तथा दहलीज के लिए किया गया था। अब देखिएगा सिंधु घाटी सभ्यता की नालियाँ, नालियाँ कैसी थी। सिंधु घाटी सभ्यता की नगरीय वास्तु या स्थापत्य कला का उत्कृष्ट उदाहरण वहाँ की सुंदर नालियों की व्यवस्था से परिलक्षित होता है। इसका निर्माण पक्की ईंटों से होता था। तो नालियाँ होती थी, इनका निर्माण पक्की ईंटों से होता था ताकि गलियों के जल मल का निकास निर्बाध रूप से होता रहे। भवनों के छत पर लगे परनाले भी उनसे जोड़ दिए जाते थे। लोथल में ऐसी अनेक नालियों के अवशेष मिले हैं जो एक दूसरे से जुड़ी हुई थी। इन नालियों को ढकने की भी व्यवस्था की गई थी। सड़कों के किनार किनारे की नालियों में थोड़ी थोड़ी दूर पर मानुष मोखे का समुचित प्रावधान रहता था। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो में कुछ ऐसी भी नालियां मिली हैं जो सोखने वाले गड्ढों में गिरती थी। इन नालियों में कहीं कहीं दंतक मेहराब भी पाए गए हैं। अब देखिएगा वृहद स्नानागार। तो हड़प्पा सभ्यता के स्थापत्य का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण वृहद स्नानागार या विशाल स्नानागार है, जिसे डॉक्टर अग्रवाल ने महाजल कुंड नाम से संबोधित किया है। यह मोहनजोदड़ो पुरास्थल का सर्वाधिक महत्व का स्मारक माना गया है। उत्तर से दक्षिण की ओर इसकी लंबाई 11.88 मीटर अर्थात थ्री थ्री नाइन फीट तथा पूरब से पश्चिम की ओर चौड़ाई seven four seven point zero one metre अर्थात ट्वेंटी थ्री फीट और इसकी गहराई two point four three metre अर्थात एट फीट है। अर्थात इसका आकार लगभग twelve by seven five by two five two point five metre है। नीचे तक पहुंचने के लिए इसमें उत्तर तथा दक्षिण की ओर सीढ़ियाँ बनी हैं। स्नानागार में प्रवेश के लिए छह प्रवेश द्वार थे। स्थान स्थान पर लगे नालों के द्वारा शीतल काल में संभवतः कमरों को भी गर्म किया जाता था। अब देखिएगा देवालय, तो जो वृहद स्नानागार है इसके उत्तर पूर्व की ओर एक विशाल भवन है जो देवालय था अर्थात मंदिर था।
अब देखिएगा धान्यागार, धान्यागार अर्थात जो जहाँ पे अन्न इकट्ठा किया जाता था, अन्नागार भी जिसे बोला जाता है। वास्तुकला की दृष्टि से मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा के बने धान्यागार भी उल्लेखनीय है। पहले इसे स्नानागार का ही एक भाग माना जाता था, किंतु 1950 ईस्वी के उत्खननों के बाद ये ज्ञात हुआ है कि वे अवशेष एक विशाल अन्नागार के हैं। महाजलकुंड के समीप पश्चिम में विद्यमान मोहनजोदड़ो का अन्नागार पक्की ईंटों के विशाल चबूतरे पर निर्मित है। हड़प्पा में भी एक विशाल धान्यागार अथवा अन्न भंडार के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इसका आकार उत्तर से दक्षिण one one six nine feet तथा पूर्व से पश्चिम वन थ्री फाइव फीट था। फिर अगला आता है सभा भवन। तो गड्ढी या कोटला के दक्षिणी भाग में 27 बाई 27 मीटर अर्थात 90 फीट लंबे चौड़े एक वर्गाकार भवन के अवशेष प्राप्त हुए हैं। यह ईंटों से निर्मित पांच पांच स्तंभों की चार पंक्तियों अर्थात चौकोर बीस स्तंभों से युक्त हॉल है। संभवतः इन्हीं स्थलों के ऊपर छत रही होगी, अतः ये एक सभा भवन का अवशेष प्रतीत होता है जो इन स्तंभों पर टिका था, जहां सार्वजनिक सभाएं आयोजित होती थी। अब देखिएगा सड़कें। तो सिंधु घाटी सभ्यता की जो नगरीय योजना है, नगरीय योजना में वास्तुकला की दृष्टि से मार्गों का महत्वपूर्ण स्थान था। इन मार्गों का निर्माण एक सुनियोजित योजना के अनुरूप किया जाता था। ऐसा प्रतीत होता है कि मुख्य मार्गों का जाल प्रत्येक नगर को प्राय पाँच या छह खंडों में विभाजित करता था। मोहनजोदड़ो निवासी नगर निर्माण प्रणाली से पूर्णतया परिचित थे, इसलिए वहाँ के स्थापत्यविदों ने नगर की रूपरेखा में मार्गों का विशेष प्रावधान किया। तदनुसार नगर की सड़कें संपूर्ण क्षेत्र में एक दूसरे को समकोण पर काटती हुई उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम की ओर जाती थी। कालीबंगा में भी सड़कें पूर्व से पश्चिम दिशा में फैली थी। यहाँ के मुख्य मार्ग 7.20 मीटर तथा रास्ते 1.80 मीटर चौड़े थे। यहाँ भी कच्ची सड़कें थी, परंतु स्वच्छता पर विशेष ध्यान दिया जाता था। कूड़े के लिए सड़क के किनारे गड्ढे बने थे अथवा कूड़ेदान रखे जाते थे। अब देखिएगा कुएं। तो साधारण तथा असाधारण सभी भवनों के अंदर कुएं थे, जिनका आकार प्रधानतः अंडाकार होता था। मोहनजोदड़ो के निवासियों ने अपने भवनों में शौच गृह भी बनवाए थे। इनके साथ साथ स्नान घर भी बनवाए जाते थे। अब देखिएगा आवासीय मकान, जो रहने लायक मकान होते थे वो कैसे होते थे। तो इस सभ्यता के नगरों के आम लोगों के मकानों के बीच आंगन होता था, जिसके तीन अथवा चारों तरफ चार पांच कमरे, रसोई और स्नानागार होता था। मकान आयताकार होते थे। इस सभ्यता में अभी तक कोई गोल स्तंभ नहीं मिला है।
अधिकांश घरों में कुआँ भी होता था। जल निकास की सुविधा भी अच्छी थी। जल निकास के लिए स्नानागार गली की ओर स्थित होते थे। स्नानागार के फर्श में पक्की ईंटों का प्रयोग किया जाता था। घरों में शौचालय भी होते थे। मोहनजोदड़ो से जो अब भवनों के अवशेष मिले हैं, उनके मुख्य उनके द्वार मुख्य सड़कों की ओर न होकर गलियों की ओर ही खुलते थे। स्नानागार है वो स्नानागार गली अथवा सड़क के नज़दीक बनाए जाते थे। ठीक है, तो इसी प्रकार जो मकान है उनमें खिड़कियाँ भी कहीं कहीं मिलती हैं। भवन निर्माण हेतु मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा में पक्की हुई ईंटों का प्रयोग किया जाता था। सभी ईंट सभी ईंटें गीली मिट्टी से बनी हुई हैं। ईंटें खुले सांचे में बनाई जाती थी तथा शीर्ष पर लकड़ी का टुकड़ा ठोका जाता था। इन ईंटों का एक निश्चित अनुपात होता था। ये ईंटें आयताकार होती थी। ईंट की लंबाई, चौड़ाई तथा मोटाई का अनुपात इस प्रकार है, four four point two point one. देखो कई बार ये एग्जाम में ईंट की लंबाई पूछ लेते हैं, तो आपको ये अच्छे से यहाँ पे देखना है। खुले में ईंटें बनाने का साक्ष्य गुजरात में देवगिरी से मिलता है और अब भी यहाँ खुले में ही ईंटें बनती हैं। कहाँ से? गुजरात के देवगिरी से हमें खुले में ईंटें बनाने का साक्ष्य मिला है और अब भी वहाँ पे ऐसा ही होता है। स्नान गृहों के सतत एक रूपता अच्छी तरह बनाई जाती थी तथा सही जोड़ एवं समतल के लिए ईंटें आरे से काटी जाती थी। इसके अलावा उन्हें रिसाव रोधी बनाने के लिए जिप्सम से प्लस्तर किया जाता था। इस सभ्यता के भवनों के द्वार द्वार जल जाने के कारण प्लस्तर के थोड़े ही चिन्ह रह सके हैं। मोहनजोदड़ो के दो भवनों पर जला हुआ प्लस्तर दिखाई देता है। हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना में दुतल्ले दुतल्ले अर्थात दो मंजिले भवनों का भी निर्माण किया गया होगा, क्योंकि ऊपरी भवन खंड में जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी थी, जिनके अवशेष अभी तक विद्यमान हैं। अब देखिएगा यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताऊंगी कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है, इसके दरवाजे और खिड़कियाँ सड़क की तरफ न खुलकर पीछे की तरफ खुलती थी, लेकिन लोथल में ऐसा नहीं मिलता है। इसका जो है भाई कि सड़कों की ओर जो है मुख्य द्वार वो न खुल के और किधर खुलते थे, गलियों की ओर खुलते थे। लेकिन इसका एक क्या है, हम यहाँ पर बता क्वेश्चन आ सकता है कि भाई ऐसा कौन सा स्थल है जहाँ से खिड़कियाँ हैं वो लोथल जो सॉरी जहाँ से आपकी सिंधु घाटी सभ्यता की जो खिड़कियाँ हैं वो सड़क की ओर न खुलकर सड़क की ओर खुल खुली हैं, पीछे नहीं खुली हैं, वो वो है लोथल है।
तो इसी प्रकार देखते रहिएगा हमारे YouTube channel IndiaOldDays को। और यहाँ पर हमने आपको सिंधु घाटी सभ्यता के नगर योजना के बारे में बताया है। धन्यवाद।